नमस्कार दोस्तों, दमन अब विकास के पंथ पे आगे निकल पड़ा है। दमन प्रशासन अब अपनी टीम प्रोजेक्ट को पूरे करने का सपना देखने लगी है और वो पूरे भी होने लगे हैं। ऐसे में सवाल यह खड़ा होता है कि दमन प्रशासन क्या यहीं पे रुक जाएगा या आने वाले समय में दमन की खूबसूरती बढ़ाने के लिए और भी प्रोजेक्ट बनाएगी। दमन के चालू प्रोजेक्ट में तो प्रशासन के साथ अब होटल ग्रुप भी खड़ा हो रहा है। उन्होंने प्रशासन के साथ कंधे से कंधा मिलाने की बात कही है। दमन की आम पब्लिक भी अब विकास की बात समझने लगी है और विकास की ओर अपना हाथ बढ़ा रही है। ऐसे में क्या यह इंडस्ट्रीज जो सरकारी ज़मीन पे कब्जा करके बैठी है, वो विकास दर में कितना साथ देगी, यह कौन बताएगा? प्रशासन को जल्द से जल्द इस बारे में कदम उठाना चाहिए और जितनी जल्दी हो सके कानूनी दावपेच से बाहर निकल के इस कंपनी से सरकार के कब्जे वाली ज़मीन का मामला निपटाना चाहिए और आने वाले समय के लिए, नए विकास के लिए ऐसी सरकारी जगहों को तत्कालिक खाली करवाना चाहिए। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक यह कंपनी यूरोकॉस्टिक प्रोडक्ट्स लिमिटेड ने अपनी कंपनी वर्कर्स और कॉन्ट्रैक्टरों को भी झांसे में ले रखे हैं। इस कंपनी ने पिछले कई सालों से काम करने वाले कामदारों को नियमित नहीं किया है और अब कामदारों के कॉन्ट्रैक्ट पे रखने वाले कॉन्ट्रैक्टरों को भी झांसे में ले रही है। उनके साथ भी नीति नियम मुजब कार्य नहीं हो रहे हैं तो प्रशासन को ऐसी कंपनी पे लगाम कसनी चाहिए और आने वाले समय में दमन की विकास कार्यों को वेग मिले इस विषय पर चिंतन करके यहाँ के कामदारों को न्याय दिलाना चाहिए और सरकारी ज़मीन संपादन करने का कार्य जल्द ही शुरू करना चाहिए, जिससे दमन के विकास को और वेग मिल सके। धन्यवाद। जय हिंद।